हम करने जा रहे हैं एक और एक्साम्पल, किसका एल्कुफिलिक सब्सिट्उटीशन रियाक्शन और बेँजीन रिंग यानि यह भी हमारे पास कौन सा रियाक्शन होगा इलेक्ट्रोफिलिक आरोमैटिक सब्सिट्उटीशन रियाक्शन, सब्स 가지 में मौराय है तो बिल्कुल बहुत अच्छा एक्जाम्पल है तो लिखिये इसके अंदर क्या लिखना है इन प्रजेंस आफ इन प्रजेंस आफ हैलोजन इन प्रजेंस आफ लुईस एसेट हैलोजन यह दो ही हम यूज करते हैं गीव्स हैलोजी नेशन सब्सित्यूशन प्रजेंस रियाक्शन अन बेंजीन रिंग तो कैसे चलता है यह देखो मैकनीस कोच इस तरह की होती है यह हमरे पास हाइडोजन है जो रिप्लेस होने की तयारी में है अब हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर यह बी आरे जो रिप्लेस करना चाहता है और हमने ले लिया है एल बी आर थ्री कूल recovered यहलिब इस पर ट्रांसफर होंगे और यह बियार इस पर ट्रांसफर होगा तीह बी आर्पर क्या होगा में एधर इस पर ट्रांसफर हो जाए गा क्योंकρι जैसे इधर इसस तरह ट्रांसफर होगा इस पर माइनस इस पर प्लब फिये पूरा का पूरा बुहबांड होगा होगा या नहीं होगा अगर ऐसा होता है तो आपको एक इंटरमीडियुत मिलेगा जो हाइली लिए निस की बल जा और वह होगा यह बी आर और यह अ इख और यहाँ पर फillies फोर माइनस को बलो कर Kent अब क्या होगा यह हाइली अनिस्टेबल है यह वाला बॉंड इस तरफ शिफ्ट होगा यह बी आर इसके ओपर शिफ्ट होगा तो कुल मिलाकर आपको क्या देखने को मिलेगा फाइनल पॉइंट पे यह ब्रोम इन अलग होगा प्लस एल बी आर थी रहेगा और एक एज भी आ कि आपके पास क्या रहेंगे फर्स्ट लिखिए की पॉइंट विदाओ लूईस असे दिस रिक्शन नॉट पासिट यानि इन अब रिक्शन लूईस असे इन अबॉईस असे इन अबव रिक्शन लूईस असे इस कैटलेस्ट सेकंड पॉइंट क्या निकल के आ रहा है बही लूईस असे तो कैटलिस्ट है सेकंड पॉइंट आपके पास निकल के आएगा यहां पर एग बार ब्रॉमीन होने के बाद वह एक्ट्ट्व ग्रूप है या डिक्ट्व डिक्ट्व ग्रूप है तो आफ्टर वन हेलोजी नेशा से बेंजीन कनवर्ट इन हेलो बेंजीन या हेलो एरीन बोल सकते हो आपके हेलोजन अगर अटेज हो जाता है बेंजीन रिंग पे तो इसको क्या बोलते है हेलो एरीन है वालोजन इस बेक्टिव ग्रूप है अग्रूप है वालोजन इस जनरली नॉट टेक प्लेस यह सारे छोटे छोटे पॉइंट है करें इसको करें